नंबर्स आपने सीखे होंगे। मिसाल के तौर पे मैं काउंटिंग करता हूँ, मेरे पास एक सौ रुपये का नोट है, दो हैं, तीन है, चार हैं, पाँच है, छः हैं, सात हैं, आठ है, नौ हैं, दस है, ग्यारह, बारह। This is simple counting. लेकिन बात तब बिगड़ती है जब छोटी करेंसी में पॉइंट्स में चीज़ें आना स्टार्ट हो जाती हैं। फॉर एग्जांपल मेरे पास दो सौ रुपया इकट्ठा हुआ है, अब्बा जी ने फरमाया कि छोटे बहन भाइयों को दो दो दो, तीन तीन तीन, चार चार नोट पकड़ा दो जो भी तुम्हारे पास हैं, ठीक है, बच्चे हैं चलो ईदी अच्छे गुजार लेंगे। तो मैंने क्या किया, वो जो जितनी मेरे पास अमाउंट थी उन्हें डिवाइड कर दिया ऑन डिफरेंट नंबर्स। तीन बहन भाई हैं तो तीन पे, चार हैं तो चार पे कर दिया। अब ये जो एक टोटल क्वांटिटी को आप एक डिवीजन पे ले जाते हैं, डिवाइड करते हैं किसी चीज़ के साथ, अगर इसको एज it is लिखा जाए तो हमारे पास इन चीज़ों को बोला जाता है कि ये हैं fractions, ठीक है। लेकिन जब आप इन्हीं को रिजॉल्व कर दें और चेक करें कि फ्रैक्शन को अगर मैं रिजॉल्व करता हूं तो मेरे पास आंसर क्या आता है। से फॉर एग्जांपल मैं कहता हूं पाँच डिवाइडेड बाय दो, आपको भी पता है कि ढाई के दो हो जाने, ढाई अढ़ाई, अढ़ाई और अढ़ाई पाँच, लेकिन इसको मैथमेटिकल एक्सप्रेशन में बोलते हैं फाइव बाई टू को हम बोलते हैं टू पॉइंट फाइव, ऐसे ही है, five by two is equal to two point five. अब फाइव पॉइंट टू जो, अ, फाइव बाई टू जो है ये एक फ्रैक्शन है और हमारे पास जो टू पॉइंट फाइव है वो हमारे पास आ जाता है जनाब एक डेसिमल पॉइंट्स वैल्यू। डेसिमल क्या होता है? एक इशारिया होता है। इशारिया क्या होता है? जब आप किसी बड़ी क्वांटिटी को छोटी क्वांटिटी में लिख रहे होते हैं या आप प्रॉपर क्वांटिटीज के अंदर लिख रहे होते हैं उसे डेसिमल बोलते हैं। से फॉर एग्जांपल मेरे पास ये क्वांटिटी है फाइव बाई टू, अगर मैं इसको यहां पे रिजॉल्व करके इसका आंसर कैलकुलेटर से लूं तो मेरे पास आएगा टू पॉइंट फाइव। ये कैसे आ गया? टू टू ज़ार फोर, पीछे एक बजा, ठीक है, तो इस तरीके से मेरे पास, अ, टू टू ज़ार फोर, पीछे बचा एक, एक के साथ मैंने इशारिया लगा के ज़ीरो लगा दिया, दो पाँच बार दस, तो मेरे पास यहाँ पे टू पॉइंट फाइव आ गया। तो ये जो मैंने तरीके से इसे रिजॉल्व किया है खुद से, this can also be done via calculator. ये हमारे पास आ गई डेसिमल पॉइंट वैल्यू, ये जो फाइव बाई टू था ये मेरे पास एक फ्रैक्शन है। इसी तरीके से अगर मेरे पास सौ रुपये हैं, मैं इनको तीन हिस्सों में बांटता हूं तो ये एक फ्रैक्शन है। अगर मैं इसको रिजॉल्व करता हूं तो ये thirty three point three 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 something बनेगा। This is decimal point. अब ये डेसिमल और फ्रैक्शन की दुनिया क्या है, the whole world of decimal and fraction, इस लेक्चर के अंदर हम यही देखने वाले हैं। ये मैं आपके सामने अपनी स्क्रीन शेयर करता हूँ। Now you can see actually कि क्या काम चलता है। चैप्टर नंबर टू हमारा है pre algebra का, the world of fractions and decimals. Fractions and decimals किस तरीके से चलते हैं। सबसे पहली बात तो सिंप्लीफाइंग fractions क्या होती हैं और कैसे किसी चीज़ को सिंप्लीफाई किया जाता है। To simplify a fraction you divide the top and bottom by the highest number that divides into both exactly. तो सेम वही चीज़ है। फॉर एग्जाम्पल मैं आठ बाई बारह को करता हूँ तो both eight and twelve can be divided by four.
So eight divided by four, बारह divided by four is equal to two by three. अगर मैं आठ बाई बारह का कॉन्सेप्ट आपको समझाऊं जो इस डेफिनेशन में मैंने आपको दिया हुआ है, then it would be something like this. मेरे पास है जनाब आठ बाय बारह। अब मैं देखता हूं कि सबसे पहला मेरे पास ये दो पे भी डिवाइड हो जाता है और ये भी मेरे पास दो पे डिवाइड हो जाता है। क्या ये चार पे होता है? बिल्कुल होता है, ये भी चार पे होता है, जो रूल ऑफ डिविजिबिलिटी हमें बताते हैं। तो मैं चार पे डिवाइड करता हूँ, पहले छोटे पे भी कर सकता था but I can go bigger one directly. क्यों? क्योंकि हमारे पास ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर क्या है, जीसीडी हमारे पास क्या आ रहा है यहाँ पे, टू पे ये भी डिवाइड होता है, ये भी होता है, तो टू तो है ही, two six are twelve, two four are eight. फिर आता है हमारे पास अगला इवन नंबर, क्योंकि हम ऑड पे नहीं कर सकते फिलहाल के लिए। क्यों? क्योंकि तीन चार बार बारह, तीन तीन बार नौ होते हैं, ये डिवाइड ही नहीं हो रहा तीन पे, सो तीन हमारी इक्वेशन से निकल गया। फिर आता है हमारे पास चार, चार तीन बार बारह और चार दो बार आठ, तो हमारे पास जो फाइनल हमारे पास चीज़ बचती है that is two by three. तो fractions को सिंप्लीफाई इस तरीके से किया जाता है। आप बड़ी फ्रैक्शन को जब छोटी फ्रैक्शन में लाते हैं उसको हम बोलते हैं सिंप्लीफाइंग द फ्रैक्शन। अब अगली बात करते हैं common denominator in algebra. A common denominator is shared multiple of the denominators of two और मोर fractions. जब हमारे पास दो या दो से ज़्यादा fractions आएँ तो उनको कैसे रिजॉल्व करना है, तो उसको हम करते हैं common denominator in algebra. Algebra के थ्रू उसको किस तरीके से हम लेके आते हैं। Let's see, it's use to add और सब्ट्रैक्ट फ्रैक्शन। आपने बड़ी तरीके से अपने स्कूल डेज के अंदर कॉमन जो है डिनोमिनेटर की बेस पे दो चीज़ों को ऐड या डिवाइड किया होगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं वन बाय फोर और थ्री बाय फाइव को डिवाइड करना चाहता हूँ तो I will find a common denominator, ठीक है, which is twenty. So one by four is equal to five by twenty and three by five is equal to twelve by twenty. So कुछ इस तरीके से हम उसको इस तरीके से जो है वो फाइंड हम कर सकते हैं ऐड करने के लिए। इसकी मिसाल मैं आपको देता हूँ। अगर आप यहाँ पे गौर करें, हमारे पास दो क्वांटिटीज थी, वन बाय फोर एंड दूसरी हमारे पास थी three by five. Let's go back into our white board. यहाँ पे मेरे पास दो क्वांटिटीज है, मैं यहाँ पे लिखता हूँ वन बाय फोर और इसमें हमने ऐड करना है थ्री बाय फाइव को। तो हमने क्या करना है, सबसे पहले आप इस तरीके से करके इक्वल टू लगा के, बचपन के अंदर आपको याद होगा या आप अगर ख़ुद बच्चे हैं अभी तो कुछ इस तरीके से आपके पास चीज़ें आती थी। तो आपने ऐसा डिनोमिनेटर लेना है जिन पे दोनों डिवाइड हो जाएं, तो हम इसको बोलते हैं कॉमन डिनोमिनेटर। कॉमन डिनोमिनेटर इसका कितना बनता है, कोई भी, हम असल में क्या करते होते थे, दोनों को मल्टीप्लाई करते थे, पाँच चार बार बीस, यानी कि चार पाँच बार बीस ये भी डिवाइड होता है, पाँच चार बार बीस ये भी डिवाइड होता है। तो हमारे पास जो फाइनल क्वांटिटी आती है वो आती है पाँच पाँच बाय बीस, ठीक है। तो पाँच बाय बीस किस तरीके से आती है, अगर आप गौर करें, चार को हम डिवाइड करते हैं बीस पे, जिसका आंसर आता है फाइव, फाइव वन ज़ार फाइव। मुझे बताइएगा अगर आपको समझ आ रही है कि नहीं। I think I made something wrong. क्या गलत हो सकता है इसमें? That's not the correct thing I am doing. Let's see. तो ये आता है जी मेरे पास, अ, पाँच चार बार बीस, चार तीन बार बारह, तो ये मेरे पास आ जाएगा फाइव बाई ट्वेंटी एक की आ जाएगी और सेकंड की मेरे पास ट्वेल्व बाई ट्वेंटी आ जाएगी। तो ये मेरे पास कुछ इस तरीके से ऐड अप हो जाएगा। तो अगर मैं इसकी सिंपल फ्रैक्शन बनाऊं तो ये सत्रह बाई बीस हो सकता है कि नहीं? Let's have a look. आपको क्या लगता है, गड़बड़ होगी यहाँ पे कि नहीं? चलें, कैसे करना था इसको, कोई बताएगा? चलें एक और करते हैं। तीन बाई चार प्लस चार बाई तीन, इन दोनों fractions को हमने जमा करना है, कैसे होगा जी? Don't worry, I know that's correct, don't worry about that. सिर्फ मैं आपका माइंड भी साथ में जज करना चाह रहा हूँ। Three by four plus four by three, यहाँ पे आ जाएगा बारह, तीन चार बार बारह आ गया, ठीक है। और हमारे पास चार तीन बार बारह, तीन तीन बार नौ, चार तीन बार बारह, मतलब चार को डिवा-, बारह को डिवाइड करो चार पे तो ये आंसर आता है। तीन, तीन को मल्टीप्लाई करेंगे ऊपर वाले तीन के साथ, जो आएगा हमारे पास नौ, हमने नौ यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। प्लस तीन चार बार बारह, चार चार बार सोलह, ये हमारे पास आ जाएगा नाइन बाई ट्वेल्व और सिक्सटीन बाई ट्वेल्व, दोनों की फ्रैक्शन ये हमारे पास आएंगी। And then we can say twenty five by twelve. ऐसे ही है, कोई गलत तो नहीं हो रहा? ठीक हो गया। अब इसको एग्जैक्टली, बिल्कुल ठीक आ रहा है। Okay, that's, that's a relief, क्योंकि ज़ाहिर बात है जब आप किसी को करेक्ट करते हैं ना तो आपको लगता है कि आप अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। So that was the main reason asking you कि आप बताएं कि क्या मैं ठीक कर रहा हूँ कि नहीं। ओके जी, अब यहाँ पे आगे चलते हैं। ये तो हो गया कि हमने दो क्वांटिटीज़ को किस तरीके से हमने कॉमन डिनोमिनेटर इन algebra को यूज़ करते हुए उनको ऐड करना है। फिर हमारे पास एक और चीज़ आती है कि किस तरीके से हमने ऐड और सब्ट्रैक्ट करना होता है डिफरेंट fractions को, जो मैंने पहले भी आपको बता दिया। So it would be something like this, ठीक है। तो हमारे पास अगर कॉमन डिनोमिनेटर लिया जाए इनका, तो कॉमन डिनोमिनेटर हमारे पास आता है कौन सा जनाब, बीस, यहाँ पे भी बीस, ठीक है, जो ऊपर हमने लिया था। लेकिन जब हमने ऐड करना है किसी चीज़ को तो कॉमन डिनोमिनेटर की बेस पे ऐड करते हैं, जो मैंने पूरा एक प्रोसीजर आपको करके दिखाया। So basically adding and subtracting fractions in algebra is actually related to the common denominator in algebra. अब आगे चलते हैं, multiplying and dividing fractions in algebra. To multiply fractions, multiply the numerator and denominator separately. To divide, flip the second fraction and multiply. कैसे, अभी आपको मैं बताता हूँ। Two by three multiplied by three by four, दो तीन के साथ कर गया, तीन चार के साथ मल्टीप्लाई कर गया, ठीक है। टू, ये हमारे पास इसको सिंप्लीफाई अगर करें तो वन बाई टू आता है। For division we will flip the other one, ये आपको भी पता है किस तरीके से। अभी इसको देखते हैं। फॉर एग्जांपल ये हमारे पास आता है two by three divided by three by four, तो ये हमारे पास एट बाई नाइन आ रहा है। अब इसी चीज़ को मैं आपको दोबारा से व्हाइट बोर्ड के ऊपर करके दिखाता हूँ कि हमारे पास डिवीजन कैसे होती है और, अ, मल्टीप्लिकेशन कैसे होती है। से फॉर एग्जांपल मेरे पास है यहाँ पे दो fractions, दो बाई तीन और तीन बाई चार। For example two by three multiplied by three by four, it's very simple, आपको भी पता है, दो तीन बार छः, चार तीन बार बारह, तो ये ऊपर वाला इसके साथ हो जाएगा, ये वाला इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, हमारे पास छः बाई बारह आ गया। और छः बाई बारह को जब हम सिंप्लीफाई करते हैं तो एक बटा दो हमारे पास आता है। तो इस फ्रैक्शन को सिंप्लीफाइड फ्रैक्शन के अंदर हमने कन्वर्ट कर दिया। अब आती है बारी अगर हमने डिवाइड करना हो, two by three divided by three by four, तो ये हम किस तरीके से करते हैं जब हमने डिवाइड करना होता है, तो डिवाइड का मतलब यही है कि आप बेसिकली कुछ इस तरीके से कर रहे हैं, आप इसी को फ्लिप कर देंगे टू बाई थ्री और इसको मल्टीप्लाई करके फोर बाई थ्री कर देंगे, यानी कि ये वाला ऊपर आ जाएगा, ये वाला नीचे आ जाएगा और इसको मल्टीप्लिकेशन बोल दिया जाएगा, ठीक है। सो ये हमारे पास आता है आठ बटा नौ, तो ये हमारे पास सेकंड का आंसर आ जाता है। इसको मेरे mathematics के अंदर कुछ इस तरीके से मैं रिजॉल्व करता था, तो two by three divided by three by four, तो हम क्या करते थे असल में चेंज कर देते थे चीज़ों को, यानी कि ये ऊपर आ जाता था और ये इस जगह पे आ जाता था। सो समथिंग लाइक इसको हम उल्ट कर रहे हैं, ठीक है। डिवाइड का मतलब ही ये है कि जब हमने इसको सामने लेके आना है तो हम इसको मल्टीप्लाई करके चार बाय तीन कर सकते हैं, something like that. So this is how you resolve the fractions and multiply and divide different fractions. Okay, अब आपके पास अगली चीज आती है mix numbers and improper fractions in algebra. Mix numbers and improper fractions क्या होती हैं? अब अगर आप गौर करें, बाय द वे एक चीज मुझे बताइएगा, न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर का पता है आपको कि नहीं पता? न्यूमिनेटर्स क्या होते हैं और डिनोमिनेटर्स? डिनोमिनेटर्स जो नीचे होते हैं, न्यूमिनेटर्स जो ऊपर होते हैं, ठीक है। वन जो है न्यूमिनेटर है, टू हमारे पास डिनोमिनेटर है। सो ये आपको पता होना चाहिए। ओके, मिक्स नंबर्स क्या होते हैं? समथिंग लाइक दिस, तीन सही एक बटा दो इसको उर्दू में बोला जाता था, ठीक है। Is a mix number, to convert it to improper frac-, uh, improper fraction हम क्या करेंगे, three multiply two plus one is equal to seven. So तीन सही एक बटा दो को सात बटा दो बना देंगे। किस तरीके से तीन सही एक बटा दो को हम कैलकुलेट करते हैं, मैं भी आपको दिखाता हूँ यहाँ पे वाइट बोर्ड के ऊपर। अगेन तीन सही इसको बोलते हैं इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को, तीन सही एक बटा दो या थ्री एंड हाफ इसको बोलते हैं। अगर थ्री एंड हाफ देखें तो ये हमारे पास कितना है, अगर आप गौर करें थ्री पॉइंट फाइव, ये डेसिमल में है, लेकिन मैं इसको फ्रैक्शन में ही लिखना चाहता हूँ थ्री एंड हाफ को। कैसे लिखूंगा, इसको हम सिंपल करेंगे थ्री मल्टीप्लाइड बाय टू, जिसका आंसर आ जाता है जनाब हमारे पास छः। फिर इसमें जो ऊपर वाला है यहाँ से मल्टीप्लाई, ये हम ऐड कर देंगे, ये मल्टीप्लाई ऊपर वाला ऐड, तीन ज़रब दो छः जमा एक सात, सात बटा दो, जो नीचे आ रहा है वो वैसे आ जाएगा, तो सात बटा दो भी थ्री पॉइंट फाइव है। इसका मतलब है कि ये वाली चीज़ हो या तीन से ही एक बटा दो हो, थ्री एंड हाफ हो, तो हम उन दोनों को इस तरीके से, अ, चेंज कर सकते हैं मिक्स नंबर्स को, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। ये थी हमारे पास fractions की चीज़ें। अब fractions के नीचे मैंने क्वेश्चंस भी आपको दिए हुए हैं which you can have an, uh, idea about. और फिर हमारे पास यहाँ पे डेसिमल स्टार्ट हो जाता है और डेसिमल पॉइंट्स को हम यहाँ से रीड आउट करना स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन decimals को अब मैं रीड नहीं करूँगा, यहाँ से आप खुद से रीड करेंगे इस पूरे पूरे ब्लॉक को। मैंने लिंक आपको दे दिया हुआ है, आप इस पूरे ब्लॉक को रीड करके हर एक चीज़ को समझेंगे and then we will actually do it together afterwards, जो हमारी कल की क्लास होगी उसके अंदर। सो मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये है कि जितने भी चैप्टर्स हैं इस ब्लॉक के, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, प्लीज़ गो अहेड और ये बेसिक सारी हैंड्स ऑन प्रैक्टिस इस पर करें और फिर इंशाल्लाह को कल हमारी मुलाकात होगी सेम एग्जैक्ट टाइम के ऊपर। जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, you have to resolve all these example questions, ये जो लिखे हुए हैं, हर किसी के कोई दस क्वेश्चन है, किसी के पंद्रह क्वेश्चन है, you can have them here और आपको ये सारे के सारे क्वेश्चन जो है रिजॉल्व करके इनके आंसर डिस्कॉर्ड के चैनल के अंदर सेंड करने हैं if you are a part of our course. कौन सा कोर्स? जो हमारा छः महीने का कोर्स है, which you can find if you go to the codanics dot com. Codanics dot com पे जाने के बाद आप सीधा कोर्सेज पे जाएंगे, वहाँ पे आपको हमारा ये छः माह का data science and AI का कोर्स मिलेगा, जिसका करंट पार्ट हम mathematics का पढ़ रहे हैं। और ये mathematics को पढ़ने के बाद आप इतने, अ, अच्छे से काम करने लग जाएंगे कि mathematics आपको बहुत आसान लगेगी। होपफुली data science के अंदर इनफ होगी। इसी के साथ मैं आज की क्लास जो है उसे फिनिश करता हूँ। सिर्फ आपको कोर्स दिखा के ये 6 months of AI in data science का कोर्स है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। होपफुली आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा लेक्चर तो प्लीज़ लाइक का बटन दबा दें और सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें। अगर आपने नहीं किया हुआ तो अब करने का आपको एक फ़ायदा ज़रूर होगा कि आपको रोज़ाना की बेस पे नोटिफिकेशन भी मिलते जाएंगे, because if you press the bell icon as well. अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। टेक केयर एंड अल्लाह हाफ़िज़।